दुनिया भर में इलेक्टिव वीकल की मांग तेजी से बढ़ रही है। आपने ऐसे वीकल आज तक नहीं देखे होगे तो देर ना करता हुए शुरुवात करते हैं। सीना मोबिलिटी एक एक इलेक्टिव वीकल स्टाटप कमनी है जिसे रिसाब इन अधनान हश्मी ने स्थापना की है जो भारत की बहुती स्पेशल टांस्पोर्ट समस्याओं को हल करने का लेक्षर रखते हैं। कमनी के सीउ और इसाब इन अधनान हश्मी का कहना है कि हमारी जन्नी आयाइटी मदरास इंक्यूबेशन सेल में इंक्यूबेट होने से पहले एनसर सीएल आई आयाइम बेंगलोर में शुरू हुई। फिलाल ये दोनों आयाइटी मदरास रिसर्च पार्क चेंडाय में इस्तीत है। अगर एसी ये भायप में बने तो एकसिड़न का खतरा बहुत कम हो जाएगा। इसी चीज़ को ध्यान में रखकर हमने फुली इंक्लोजन मुटर बाइक डिजाइन की है। ताकि एक्सिडेंट का खत्रा बहुत कम हो। विजा ने इलेक्टि मूबिलिटी के सबसे खास बात यह है कि यह सेल्फ बेलेंसिंग मोटर बाइक है। यानि कि ड्राइव करते समय चालक के गिनने का खत्रा बिल्कुल नहीं होगा। इतना ही नहीं यदि आप खुद इसे धका देते हैं तो भी यह मोटर बाइक नहीं गिरेगा। सेल्फ बेलेंसिंग फीचर की बात करें तो इस कार में श्टोपिंग ड्यू टॉ ट्राफिक, कोलिजन फ्रोम एनदर वीकल और सड़्नली स्टोपिंग जैसे सेल्फ बेलेंसिंग फीचर दिये गये हैं। सेफटी फीचस की बात करी तो इस मोटरबाइक में सेफटी सिट बेल्ट, एरबेग्स, ABS काॉंटर स्कीडिंग, ट्यूबलर स्पेस फ्रेम और चेचिछ सु डिजूस इंपेक्ट जैसे फीचस दिये गए है सिटिंग केपिसिटी की बात करें तो इस मोटर बाइक में आगे पीछे दो सीट डी गई है जिसमें एक से दो आदमी सफर कर सकते हैं इस मोटर बाइक की सीट लोंग ट्रेवल के लिए काफी ज़यदा कमफर्टेबल है और यह मोटर बाइक कार जितनी ही कमफर्टेबल है डॉर्स की बात करें तो इस 2Wsky में डबल डोर्स दिया गया है इस 2Wsky कार के फ्रन वर यीर में डिस ब्रेक दिया गया है विजानी मॉबिलिटी को चलाने के लिए हेंडल बार दिया गया है घकला है, जिसमें जरुत की हर्चीज देख सकते हो इस electric car के front melody headlight, turn indicator वो rear melody tail light दी गई है इसके लाव इस car में ACB दी गई है जिसकी मज़े से ज़्यादा दूप में cooling का आनन ले सकते हैं इसके साथ इस front ये rear में luggage space भी दिया गया है Power route specification की बात करें तो इस two wheel car में 5KW के electric motor दी गई है जो 7NM का torque generate करती है इसकी motor को power देने के लिए 4.8 KW का lithium battery pack दिया गया है जिसे एक बार full charge करके 180 km तो 90 ब्राइड ले सकते हो इसकी battery को full charge होने में 4.5 घंटे का समय लगता है फिलाहलिस car पर काम चल रहा है आसा करते हैं कि जल्दी ये motorbike बनकर भारत का नाम रोशन करे Motorbox two wheel electric car इस्टाड़ कमनी Motorbox ने एक new vehicle का concept paste किया है ये two wheel car bike अपने आप में unique है ये unique car steer electric vehicle है जो दिखने में में मीश्मार और चलने में भी स्मार लगता है Motorbox एक ऐसा vehicle है जो सिर्व दो पहियों पर चलता है इस car को security के साथ comfort का आनन लेते हुए चला सकते हो बेहदी आकर सक लूक और दमदर इलेक्टि मोटर समता से लबरेज इस bike में आप motorcycle handling handling रफतार के साथ इक car की भीतर के आराम को भी महसूस करेंगे ये fully electric bike है जिसमें जड़ा सा भी तेल खर्च नहीं होता है इस bike को कमनी ने motorbox नाम दिया है इस bike में कमनी ने बेहदी आदोनिक तक्निक्यों का प्रयोग किया है जो कि सलक पर इस bike को और भी शांदर बना देते हैं motorbox में एक smart landing system दिया गया है जिसके मदल से आपको इस feature की car जैसी motorbike पर बीना पेर रखे आराम से चला सकते हो इस bike में कुल दो लोगों के बेठने की विवस्ता की गई है जिसमें चाला की पिछे के seat पर एक वर seat का प्रयोग किया गया है इसके driving संदुनन को बेहतर बनाने के लिए एड़ेसर बर seat का प्रयोग किया गया है जो कि वहां के भीतर दो राउंड डिस्क पर फीट किये गये है जब चाला की इस bike को सरक पर चलाता है और दाय बाय मोलता है तो seat भी automatic चाला के शरी के अनुसा मूँ करती है जो कि चाला को सदे और राइड डिरेक्सन में रखती है मोटर बोक्स बाय को कहीं भी फीट और पार्क करना आसान है शहर में आने जाने और क्रूस करने का ज़्यदा फ्रीडम मिलता है मोटर बोक्स एक सीक्योर और कमफरड़ेबल कार के बिन के साथ एक स्लिम और स्टैलिस शेल्फ बेलेंसें इलेक्रिग मोटर बाय के है फ्रण्ड और रियर में डिस्व्रेक दिये गये हैं इसके लाओ इस बैक के फ्रण में अलएड़लाइट्स ठरन इंडीकेटर वर रियर मेलेडी टेल लाइट दी गई है फिलार इन दोनों मोडूल का कॉंट से पेश किया गया है आसा करते कि जल्दी इसे मार्केटी में लाया जाए तो दोस्त यह ची टोप टू बाइक कार वीडियो पसाने हो तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल टेक एस पोडो को सबस्राइब नहीं किया तो प्लीज सबस्राइब कर लीजिए टेक केर बाइ